इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप अच्छे होंगे। Welcome to study with sumita. आज का हमारा टॉपिक है वाद्य यंत्र और उनके वादक। इस टॉपिक से आपकी सभी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते हैं, जो कि मैं आपको क्वेश्चंस लेकर आई हूँ और आपको दिखाऊंगी भी कि किस किस परीक्षा में क्वेश्चंस आ चुके हैं। वीडियो पूरा देखिएगा और ये टॉपिक आपका एक बेस्ट और इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज का टॉपिक। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है सितार, तबला, सरोद, बीड़ा। तो ये देखिए आपका <clears throat> ये आपका यूपीपीसीएस प्री में ये आ चुका है और भी कई परीक्षाओं में क्वेश्चंस आ चुके हैं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है हमारा वीणा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन अन्य समूह से मेल नहीं खाता है? वायलिन, सरोद, गिटार, हारमोनियम। देखिए यहाँ पर मेल नहीं खाता है उससे बात हो रही है। ठीक है, तो अगर बात करें वायलिन है या फिर सरोद है, गिटार है, ये सब एक समूह में आते हैं और इनमें सबसे अलग क्या आता है, वह आता है आपका हारमोनियम। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, हारमोनियम। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र बिना तार का है, जिसमें किसी भी प्रकार का कोई तार नहीं है? क्या है? गिटार, सितार, ट्रम्पेट या वायलिन। तो अगर आप देखें तो गिटार है, सितार है, वायलिन है, इनमें सब में तार होता है, पर ट्रम्पेट जो होता है ना, मुंह से बजाया जाता है, छोटा सा होता है, उसे साउंड निकालते हैं। ठीक है, वह इसमें किसी प्रकार का तार नहीं होता है। ठीक है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ट्रम्पेट। चलिए नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा सुषिर वाद्य यंत्र है? वायलिन, बांसुरी, सारंगी, सितार। तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, बांसुरी। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन तंत्री वाद्य यंत्र है? मृदंगम, तबला, शहनाई, संतूर। तो इसका राइट आंसर आएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। अच्छा, ये जो है मृदंगम होता है, मृदंगम क्या होता है? दो मुंह वाला ढोल होता है, या एक प्रकार की बांसुरी होती है, या एक तार वाला वाद्य यंत्र होता है जिसमें सिर्फ एक तार होता है, या फिर एक मृग होता है। तो ये होता है मृदंगम जो होता है वह दो मुंह वाला ढोल होता है। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अमीर खुसरो का नाम किस वाद्य यंत्र के आविष्कार से जुड़ा है? सितार, तबला, शहनाई, सरोद।
तो अमीर खुसरो का नाम जो है वह जुड़ा है आपके सितार से, ठीक है। तो option number A is the right answer. अगर क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन मुगल शासक वीणा वादन के लिए प्रसिद्ध था? यानी कि जो मुगल शासक था वे वीणा बहुत अच्छी बजाते थे, तो उसके लिए बहुत ही प्रसिद्ध थे। कौन थे? अकबर, हुमायूं, औरंगजेब, बाबर। तो भाई वीणा जो बजाता था वादन के लिए जो प्रसिद्ध थे वह थे औरंगजेब। देखिए इसी तरीके के क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलते हैं और ये बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं जो कि आपके लिए मैं लेकर आई हूँ, ठीक है। अगर आप ये याद कर लेंगे ना ये सारे टॉपिक्स तो आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। और मैं वैसे भी आपका टाइम ख़राब नहीं करती हूँ, सीधे से टॉपिक ही शुरू करती हूँ, ख़त्म कर देती हूँ, लेकिन आप लोग फिर भी मुझे सपोर्ट नहीं करते हैं, वीडियो को पूरा भी नहीं देखते हैं और फिर जो है लाइक भी नहीं करते हैं, ना ही शेयर करते हैं। चलिए कोई बात नहीं, ये तो आपकी इच्छा है, पर मेरा मन है कि मैं बताऊं तो मैं बताती हूँ आप लोगों को, बाकी एज you wish. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल सम्राट अकबर किस वाद्य यंत्र को बहुत ही कुशलता से बजाता था? मुगल सम्राट किस वाद्य यंत्र को बहुत ही कुशलता से बजाता था? वीणा, पखावज, सितार या नकारा? तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, नकारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस वाद्य यंत्र को बजाते थे? तो भाई ये बजाते थे शहनाई को, ठीक है। ए भगवान, तो गली में ना दोपहर में ही थोड़ा सा टाइम निकाल पाती हूँ मैं वीडियो बनाने का, उसमें भी गली में इतना साउंड ले लेके सब लोग निकलने लगते हैं ना, सारा साउंड वीडियो में बीच में आ जाता है। चलिए शायद मैंने वीडियो रोक दिया था, कम ही आया होगा, अगर आ गया हो तो सॉरी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अमजद अली खान किस वाद्य यंत्र से संबद्ध है? अमजद अली खान का किस वाद्य यंत्र से संबंध है? तबला, सरोद, सितार, वायलिन। तो ये है अमजद अली खान का जो है सरोद से वाद्य से संबंध है। बिलायत खान किस वाद्य यंत्र से संबंध रखते हैं? तो बिलायत खान रखते हैं सितार से, ठीक है। नीरू स्वामी पिल्लई संबंधित हैं वायलिन से, वीणा से, नादस्वरम से, तबला से। तो ये हैं नाद स्वरम से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एस बालचंद्रन किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? सितार, संतूर, वीणा, सारंगी। तो ये हैं वीणा से, ठीक है। हरिप्रसाद चौरसिया ने किस क्षेत्र में प्रसिद्ध अर्जित की है? यानी कि किस क्षेत्र में वे अच्छे थे जिससे इन्हें प्रसिद्धि मिली थी, इनका नाम हुआ था? गिटार वादन में, पखावज वादन में, बांसुरी वादन में या फिर मृदंगम वादन में। ये नाम सुना होगा आप लोगों ने, हरिप्रसाद चौरसिया।
अगर नहीं सुना है तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, बांसुरी वादन। ठीक है, बी जी जोग किस वाद्य यंत्र के लिए प्रसिद्ध है? तो ये है वायलिन के लिए। अल्लाह रखा किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो अल्लाह रखा जो है तबला से संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोविंद स्वामी पिल्लई का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? मृदंगम, तबला, वीणा, वायलिन। तो ये है आपके वायलिन से। पन्नालाल घोष का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? मृदंगम, बांसुरी, शहनाई, सरोद। तो पन्नालाल घोष का जो संबंध है वह है आपके बांसुरी से है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका पाला ढार रघु का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? बताइए, आप लोग भी कोशिश करा करिए, तुक्का ही लगाओ, कुछ तो आइडिया लगेगा कि तुक्के सही लगते हैं या नहीं लगते हैं। चलिए, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मृदंगम। ठीक है, बताइएगा किसी का तुक्का ठीक लगा या नहीं लगा, आ किस किस को याद था। लतीफ़ खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो इनका संबंध जो है तबला से है। जाकिर हुसैन कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? जाकिर हुसैन का नाम तो भाई सबको पता होगा, इसका आंसर तो पता होगा सबको। तो भाई जाकिर हुसैन जो थे तबला बजाते थे। ताज पीजिए ताज, याद आया? चलिए, बी बी सुब्रमण्यम कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? भाई हैं, बताइए कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? तो ये बजाते हैं वायलिन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, बाल मुरली कृष्ण का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो इनका संबंध भी भाई वायलिन से है। पन्ना लाल घोष निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं? तो पन्ना लाल घोष जो हैं बांसुरी से संबंधित हैं। उस्ताद जाकिर हुसैन को निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र को बजाने में विशिष्टता प्राप्त है? अब देखिए, इस क्वेश्चन को अलग-अलग तरीके से पूछ लिया जाता है। ऊपर किसी तरीके से पूछा था, यहाँ पर किसी और तरीके से पूछ लिया। तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए, तबला। कुदऊ सिंह निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो कुदऊ सिंह जो हैं वह पखावज से संबंधित हैं। ठीक है, पंडित किशन महाराज किस वाद्य यंत्र के प्रमुख वादक रहे हैं? तो ये रहे हैं तबला के। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, पंडित रविशंकर को निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र को बजाने में विशेषता प्राप्त है?
तो ये है इनका रविशंकर, वो सॉरी पंडित रविशंकर को सितार वाद्य यंत्र बजाने में विशेषता प्राप्त है। Option number C is the right right answer. Question number thirty, Anushka Ravishankar किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो भाई अनुष्का रविशंकर जो हैं वह भी सितार से हैं। यहाँ पे पंडित रविशंकर और अनुष्का रविशंकर दोनों ही नाम अगर आ जाते हैं तो सितार से ही जुड़े हुए हैं, ठीक है। यहूदी मेनुहिन का संबंध किससे है? तो भाई इनका संबंध जो है, यहूदी मेनुहिन का संबंध जो है वायलिन से है। नेक्स्ट है, यह वाद्य यंत्र किस, जिस पर उस्ताद अमजद अली खां ने निपुणता हासिल की थी, वह कौन सा है? तो वह आपका सरोद है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, निम्नलिखित में से कौन विश्व विख्यात बांसुरी वादक है? ठीक है, विश्व में प्रसिद्ध हैं बांसुरी वादक कौन है? तो वह हैं आपके हरिप्रसाद चौरसिया, ठीक है। चौरसिया साहब याद रखिए बांसुरी बजाते हैं, ऐसे याद रहेगा। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में कौन सरोद के प्रवर्तक माने जाते हैं? अब वहाँ पर नाम पूछ लिया था, अब यहाँ पे वाद्य यंत्र के नाम से पूछ लेते हैं, है ना। क्वेश्चन ऐसे घुमा घुमा के आ जाते हैं। तो भाई सरोद के प्रवर्तक जो है माने जाते हैं आपके अमजद अली खां, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, मोहन वीणा का आविष्कार किसने किया? पंडित रविशंकर, चतुर मलिक, अलाउद्दीन, मनमोहक भट्ट। तो भाई ये किया है मनमोहन भट्ट ने। किसने किया है? मनमोहन भट्ट ने। मनमोहन तिवारी ने नहीं किया है। कौन जानता है भाई मनमोहन तिवारी को? बताना, नाम याद आ गया मुझे। जानता है कोई मनमोहन तिवारी को? चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन बांसुरी वादक हैं? पंडित रविशंकर, केलूचरण महापात्र, जसराज मोतीराज, हरिप्रसाद चौरसिया। तो इसका आंसर आएगा option number D, Hariprasad Chaurasia, ठीक है, ये हरिप्रसाद चौरसिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध सरोद वादक हैं? अभी ये भाई अभी ऊपर भी आए थे, तो बताइए कौन है? Amjad Ali Khan, option number C the right, Amjad Ali Khan, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कलाकारों में कौन तबला से संबंधित होने के लिए प्रसिद्ध है?
तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, नेक्स्ट है, किस ग्रैमी पुरस्कार विजेता संगीतज्ञ ने गिटार में और नए तार जोड़कर उसके बदले हुए रूप का नाम मोहन बीड़ा रखा है? ये क्वेश्चन भी अच्छा है, तो बताइए ये किसने रखा है? पंडित रविशंकर ने, मनमोहन भट्ट ने, शशि मोहन भट्ट ने, निखिल बनर्जी ने। तो ये रखा है मनमोहन भट्ट ने। Option number B is the right answer. Next है, किस वाद्य यंत्र वादक को पद्मश्री से लेकर भारत रत्न तक के सभी राष्ट्रीय सम्मानों से अलंकृत किया गया है? तो भाई ये किया गया है बिस्मिल्लाह खान को। ठीक है, चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर सही सुमेलित करना है, तो कौन सा सही है बताइए। जाकिर हुसैन का सितार से नहीं है, है ना, उनका तबला से है, अभी हमने पढ़ा ही था। पंडित रविशंकर पखावाज वो भी नहीं है। हरिप्रसाद चौरसिया मोहन बीणा नहीं थे, कौन थे अभी? मोहन बीणा मैंने अभी दूसरे बताए थे। ठीक है, अब अमजद अली खान और सरोद ये राइट है। ठीक है, तो यहाँ पर सही सुमेलित करना था, तो इसका राइट आंसर आएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अरे आज के लिए इतना ही है, ये आज के लिए इतना ही है। अगर चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और क्वेश्चंस अगर आपको ज़रा भी अच्छे लग रहे हैं तो लाइक प्लीज़ कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा प्लीज़। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए अच्छा सा टॉपिक लेकर आऊँगी, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।